हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 26 नवंबर 2020 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग एनालिसिस करेंगे, डिस्कस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ हम पीआईबी प्री और मेंस के क्वेश्चन भी इंक्लूड करेंगे, सारा कंप्लीट पैकेज आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले बात करेंगे अगेन न्यायवार या निवार, जो भी आप बोल सकते हैं, साइक्लोन अगेन तमिलनाडु के कुछ पार्ट्स में या कोस्टल जो साउथ इंडिया का पार्ट है वहाँ पर हिट कर रहा है। और यहाँ पर जो फोटोग्राफ्स है वो शो करते हैं कि कितनी खतरनाक इसकी स्पीड हो सकती है। तो जितने भी रिलेटेड मिनिस्ट्रीज हैं, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, उन्होंने भी कहा था कि इसकी विंड स्पीड जो है 120 से 130 किलोमीटर्स के आसपास हो सकती है। तमिलनाडु गवर्नमेंट ने भी जो भी स्टेप्स लिए जाने चाहिए थे वो ले रही है। अपने जो वाटर रिजर्वियर है उनको क्लीन करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि जो साइक्लोन होता है उसका सबसे खतरनाक जो इम्पैक्ट होता है इसकी स्पीड और इसमें जो हैवी रेनफॉल होती है वो चैलेंजिंग होती है, क्योंकि हैवी रेनफॉल से क्या होता है कि फ्लड जैसी सिचुएशन होगी और चेन्नई पहले से फ्लड को फेस कर चुका है। फ्लड जो है काफ़ी डैमेज करती है और फ्लड के बाद जो सिचुएशंस होती है वो काफ़ी चैलेंजिंग होती है। इसीलिए साइक्लोन को और ख़ासकर ट्रॉपिकल साइक्लोन को सबसे ख़तरनाक माना जाता है कि इनकी स्पीड बहुत तेज़ी से होती है और बहुत ज़्यादा ये इम्पैक्ट करते हैं। और हमने कल डिस्कस किया था कि दो तरह के मेजर साइक्लोन होते हैं, जिसमें ट्रॉपिकल और टेम्परेट यानी उष्ण कटिबंधीय और शीतोष्ण कटिबंधीय हिंदी में, ठीक है। तो ये जो साइक्लोन्स है दोनों इंपॉर्टेंट, और UPSC में भी साइक्लोन पर कभी न कभी सवाल पूछे गए हैं, पूछे जा सकते हैं और पूछे जाने की पॉसिबिलिटीज़ है। और फ्लड एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। एक इम्पॉर्टेंट सा क्वेश्चन आप लोगों से है, जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट एक वर्ड यहाँ पर यूज़ किया गया है, ये भारत की किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करता है वो आप नीचे मेंशन करेंगे। हमने कल नाइवर के बारे में पढ़ा, आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया कि ये ईरान से रिलेटेड, ईरान ने इसका नेम दिया था। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। तो बाकी इसमें डे टू डे डिटेल बताई गई है, कितनी चीज़ें हुई है कितनी नहीं हुई है, और यहाँ पर रिवर्स को लेकर हो वो सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। यहाँ पर कई चीज़ें हो सकती है, लैंड फॉल हो सकता है, ट्री जो है गिर सकते हैं और उसकी वजह से जो डैमेज क्रिएट होगा वो चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड हो, लोगों को डेथ को लेकर हो सकता है। तो उन सबको लेकर government of India, government of Tamil Nadu या जितनी भी रिस्पेक्टिव जैसे पुडुचेरी या दूसरी गवर्नमेंट्स हैं वो रिस्पेक्टिव स्टेप उठा रही है और उन्हीं सब चीज़ों को लेकर है। और यहाँ पर आप देखेंगे आंध्र प्रदेश में लगभग 6000 लोगों को शिफ्ट किया गया है कोस्टल एरिया से, और इसी तरीके के स्टेप जो वो उठाए जाए हैं। और कंसर्न मैंने पहले ही बताया था कि ये डबल ट्रिपल कंसर्न हमारे सामने होंगे। पहला तो साइक्लोन अपने आप में ही हमारे लिए चैलेंज है। दूसरा जो कंसर्न है वो ये कि इसकी वजह से जो फ्लड आएगी या फ्लड आने की पॉसिबिलिटी है वो प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। थर्ड, इंफ्रास्ट्रक्चर को जो डैमेज करेगा वो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक होगा। और फोर्थ, क्योंकि भारत अभी भी कोविड नाइन्टीन से फाइट कर रहा है और मैंने कल भी बोला था चेन्नई उन सिटीज़ में से एक है जहां पर सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन की एक्टिविज्म या कोविड नाइन्टीन केसेज मिले हैं, उस सिचुएशंस के अंदर ये चैलेंज क्रिएट करेगा। और फ्लड के बाद या इस सिचुएशन के बाद जो ओवरऑल जो डैमेज होगा या ओवरऑल जिसको कह सकते हैं इम्पेक्ट पड़ेगा, जैसे डिजीज़ जो है खासकर कोविड नाइन्टीन के अलावा दूसरे डिजीज़ की फैलने की पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है, वो सारे कंसर्न्स हैं। इसमें मैं एक एग्जांपल दूंगा कि जैसे पिछली बार एक और साइक्लोन आया था, बंगाल और उड़ीसा को हिट किया था जो, और उड़ीसा गवर्नमेंट की जो एक्टिविज्म थी उसको आपको स्टडी करना चाहिए, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और उस उसने काफ़ी इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट ने स्टेप उठाए थे रोकने के लिए और कैजुअलिटीज़ को या जो डैमेज है काफ़ी कम किया था। इसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने कोविड नाइन्टीन रिलेटेड गाइडेंस जो रिलीज कर दी गई अगेन कि जैसे अभी आप देखेंगे लगातार कोविड नाइन्टीन के केसेज एकदम से फिर से सर्ज हो रहे होने शुरू हो गए हैं, यानी ये माना जा रहा है कि भारत के अंदर कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव हमें देखने को मिल सकती है। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने क्या बोला है कि सर्विलेंस, कंटेनमेंट एंड क्वेश्चन, ये जो तीन स्टेप है ये आपको उठाने पड़ेंगे। इसका मतलब क्या है, ट्रैक करना, आइडेंटिफिकेशन करना, क्वारंटाइन करना और नेक्स्ट फोर्टीन डेज तक स्ट्रिक्टली मॉनिटर करना, ये स्टेप होंगे। ये जो स्टेप होंगे या ये ये जो गाइडलाइंस है एक दिसंबर से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक लागू रहेगी। उन्होंने कहा कि जो स्टेट है वो लोकली इम्पोज कर सकते हैं नाइट कर्फ्यू को, लोकल रिस्ट्रिक्शंस को इम्पोज कर सकते हैं, लेकिन उनको किसी भी तरीके की जैसे लॉकडाउन को इम्पोज करने की अथॉरिटी नहीं होगी विदाउट सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रायर परमिशन के या कंसल्टेशन के, वो नहीं कर सकते इस तरह की चीज़ें। इनके अलावा जहाँ पर पॉजिटिविटी रेट बहुत ज़्यादा है वहाँ पर उस पर्टिकुलर एरिया में कंटेनमेंट एरिया को जो है ब्लॉक किया जा सकता है या उसको जो है लॉकडाउन, यानी किसी पार्ट को लॉक कर सकता है, पूरी सिटीज़ को, पूरे डिस्ट्रिक्ट को जो है वो आप लॉकडाउन नहीं कर सकते। ये गाइडलाइंस है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से। इसके बाद पेज नंबर नौ पे दो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। सबसे पहले हमारी इंडियन नेवी जो है दो इंडक्ट करेगी ड्रोन्स लीज पर, किससे, यूएस के साथ, और इसका नाम दिया गया है M Q nine B Sea Guardian करके इनका नेम है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये इसलिए है क्योंकि ये जो ट्राई सर्विसेज के अंदर अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स की जो प्रोक्योरमेंट चल रही है भारत सरकार कर रही है, भारत में किए जा रहे हैं, और गार्डियन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी मैरीटाइम वेरिएंट जो है वो ये फोर्टी आवर्स तक जो है फ्लाई कर सकता है, फोर्टी थाउजेंड की अल्टीट्यूड पर जा सकता है और थर्टी सिक्स हंड्रेड मैरीटाइम सर्विलेंस को ये रडार में ले सकता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सर्विलेंस के लिए यूएवी है और कई बार UPSC में डायरेक्टली सवाल हो सकते हैं कि गार्डियन क्या है और ये कैसे काम करता है, उनके ऊपर हो सकते हैं। इसके अलावा इसी से रिलेटेड एक और न्यूज़ यहाँ पर है, more trilateral naval exercises on the cards, यानी भारत और ज़्यादा नेवल एक्सरसाइज करेगा, ये हो सकता है इन फ्यूचर। ट्राइलेटरल एक्सरसाइज के बारे में यहाँ पर बातचीत हो रही है। नेवल एक्सरसाइज का जो मेजर पर्पस होता है कि दो कंट्रीज़ की नेवीज एक दूसरे के एक्सपीरियंस को शेयर करती हैं, कैसे आप सिचुएशंस को हैंडल करेंगे। तो यहाँ पर कह सकते हैं म्यूचुअल शेयरिंग जैसी सिचुएशन होती है। इनके अलावा इन ट्रायल एक्सरसाइज में अब जो चर्चा में न्यूज़ में कि भारत, ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया, ये तीन कंट्री ट्रायलेटरल एक्सरसाइज कर सकती है। इनके अलावा इंडिया ऑस्ट्रेलिया एक्सरसाइज को, जिसको ओस इंडेक्स है, उसको ज्वाइन कर सकता है फ्रांस, यानी दो ट्राइलेटरल एक्सरसाइज होगी, India Australia Indonesia, India Australia और फ्रांस, ये पॉसिबिलिटीज़ है। और अगर ये देखें लगातार फ्रांस जो है उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी है कि भारत के साथ वो इस नेवल एक्सरसाइज को कंडक्ट करना चाहता है। इसके अलावा इस तरह के जो ऑपरेशनल कमिटमेंट है भारत जो लेगा, हालांकि उसमें थोड़ा सा प्रोसेस होता है या कम्युनिकेशन का या जो भी एक तरीके से लीगल प्रोसेस या जो भी गवर्नमेंट की तरफ से होता है उसके बाद ये डिसाइड होगा। इन सब के अलावा रिसेंटली भारत सरकार मिलिट्री टू मिलिट्री एंगेजमेंट हो, नेवल हो या एयरफोर्स हो या एक्सरसाइज हो, लगातार कंडक्ट कर रही है। हमने कॉर्पेट देखा, हमने आ, मालाबार एक्सरसाइज को कंडक्ट होते हुए देखा। रिसेंटली जैसे थाईलैंड और सिंगापुर के साथ ने हमने हमने नेवल एक्सरसाइज करी। इनके अलावा मालाबार एक्सरसाइज जो इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान में काफ़ी के बीच में हुई, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए भी था क्योंकि ऑस्ट्रेलिया जिसकी कैपिटल जो है कैनबरा है, और वहाँ पर पहली उसने 2017 के बाद यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। 2017 में इन्होंने एप्लीकेशन दी थी कि हमें भारत की मालाबार एक्सरसाइज का हिस्सा बनना, तो तीन साल के प्रोसेस के बाद भारत ने इनको अप्रूवल दिया और फाइनली मालाबार एक्सरसाइज का पार्ट बना ऑस्ट्रेलिया। इसके अलावा डेली न्यूज़ में जो होती है चीज़ें, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे चाइना ने स्लैम किया कि भारत सरकार ने जो बैन किए हैं ये डिस्क्रिमिनेटरी अप्रोच है, यानी एक तरीके से भेदभावपूर्ण तरीका है। चाइना की फॉर्मल मिनिस्ट्री या फॉरेन मिनिस्ट्री ने ये कहा। ठीक है, भारत ने रिसेंटली कई सारी एप्लीकेशंस को बैन की है। अगेन उन्होंने रिपीटेड चीज़ें कही कि ये डब्ल्यू टी ओ के रूल्स के वोलेट करता है, ये है डैश डैश डैश, बहुत सारी चीज़ें बोली गई है। तो उनके ऊपर एक तरीके से उनका अपना स्टेटमेंट होता है। रीज़न क्या है, चाइना क्यों बोलता है इस तरह की चीज़ें, और क्या भारत के ख़िलाफ़ डब्ल्यू टी ओ में केस कर सकता है। अगर भारत के ख़िलाफ़ डब्ल्यू टी ओ में केस करता है तो अगर वो जीत भी जाता तो भारत के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। लेकिन भारत ने जो ये बैन किया है, भारत ने बाकायदा रूल्स एंड रेगुलेशन के बेसिस पर करा, ऐसे नहीं करा। 69 ए I T act को यूज़ करते हुए भारत सरकार की इलेक्ट्रॉनिक एंड इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ने बैन किया है, यानी ये रूल बेस्ड बैन किया गया है। और आ, कोई भी कंट्री अगर आप हमारी इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी कोई भी एप्लीकेशन हो हम बैन कर सकते हैं, तो डब्ल्यू टी ओ का यहाँ कोई इशू नहीं है, ये ट्रेड से नहीं, ये सिक्योरिटी का एक कंसर्न है। इनके अलावा चाइना क्यों करता है, क्योंकि बड़ा इन्वेस्टमेंट चाइनीज़ कंपनी का होता है और वहाँ पर अगर नुकसान होगा तो, और भारत बड़ा मार्केट है तो नुकसान वो इसको जो है वो आ, क्या बोलते हैं, नहीं सहना चाहेंगे, नुकसान अपना करना नहीं चाहेंगे। इसके अलावा वर्ल्ड सेक्शन के अंदर एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आई कि भूटान सरकार ने जर्मनी के साथ फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाए हैं। अब इसमें हमें पढ़ना क्या है, पहली बात जर्मनी क्योंकि न्यूज़ में है तो हम इसका मैप देखेंगे ताकि ज्योग्राफिकल क्लैरिटी हो जाए। यहाँ पर आप देखेंगे जर्मनी यूरोपियन कंट्री है, यहाँ पर आपके ऊपर डेनमार्क, यहाँ पर Poland, Netherland, Belgium, Luxembourg, Switzerland, ये स्विट्ज़रलैंड का हिस्सा, ये ऑस्ट्रिया, चेक, ये कंट्रीज इसको टच करेगी, Denmark, Poland, Netherland, Belgium, Luxembourg, Switzerland और ऑस्ट्रिया, ठीक है। इसके ऊपर यहाँ पर आप देखेंगे नॉर्थ सी है और यहाँ से इंग्लिश चैनल के थ्रू ये कनेक्ट होता है, डायरेक्टली कनेक्ट नहीं होता, बेल्जियम के थ्रू या फ्रांस के थ्रू कनेक्ट हो सकता है इंग्लैंड से, ठीक है। इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन UPSC में आया था, वो हम कवर करेंगे आज, आपको देखेंगे उस मैप में ही भी, ठीक है। तो ये है, और ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर आप देखेंगे भूटान की, तो भूटान के डिप्लोमेटिक रिलेशन बहुत ही कम कंट्रीज़ के साथ, केवल 53 कंट्रीज़ के साथ उनके डिप्लोमेटिक रिलेशन है और बहुत ही सोच समझ के वो डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाता है। इवन चाइना के साथ भी उनके डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है। बहुत बार रिक्वेस्ट करी कि भाई आप डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाएं, लेकिन भूटान उनको डायरेक्टली मना करता है, ठीक है। हालांकि जर्मनी के उनके साथ भले ही डिप्लोमेटिक रिलेशन ना हो, जर्मनी उनकी मदद करता रहा है और इन फ्यूचर में भी कंटिन्यू करेगा, क्योंकि वो फॉर्मल रिलेशन है तो वो फ्रेंडशिप की तरह। 1949 में भारत और भूटान के बीच में फ्रेंडशिप ट्रीटी हुई थी, ये एग्रीमेंट हुआ था। इसमें फॉरेन पॉलिसी को लेकर भारत से कंसल्ट करता है भूटान कि क्या डिस्कशन किया जाना चाहिए। तो भारत ने उनको कहा कि आप, ये बहुत अच्छा स्टेप है। रिसेंटली उन्होंने कई सारे स्टेप उठाए। इसके अलावा जापान, ऑस्ट्रेलिया और नॉर्डिक कंट्रीज़ के साथ उनके रिलेशन है। इनमें सबसे इंपॉर्टेंट पी फाइव कंट्रीज़ से उनके रिलेशन नहीं है, जिसमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के जो परमानेंट मेंबर है, ठीक है, वो। और इसके अलावा चाइना कंटिन्यू रिक्वेस्ट करता रहा कि भाई आप मेंबर बने, लेकिन उन्होंने अभी भी अप्रूव नहीं किया गया। तो बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड कंट्री अपने आप को रखती है, यानी एक ऐसा ग्रुप, ऐसी कंट्री कह सकते हैं जिसके बहुत ज़्यादा कंट्रीज़ के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है और वो अपने आप में ही मैं कह सकते हैं खुश है। और ये पहली कंट्रीज एक है जिन्होंने जीडीपी की बजाय ग्रीन नेशनल नेशनल हैप्पीनेस को, यानी समृद्धि को या प्रॉस्पेरिटी को जो है प्रायोरिटी ये लोग देते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर है। बिजनेस सेक्शन में एक ही न्यूज़ है, गवर्नमेंट ने अलॉट किए 2000 करोड़ रुपए for infrastructure funding. Cabinet approves up to six six thousand crore for equity infusion. Equity infusion का मतलब क्या होता है कि आप कैश ले सकते हैं, पैसा ले सकते हैं गवर्नमेंट से, और या आप ज़मीन लीज पे ले सक ज़मीन ले सकते हैं आप इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए। तो गवर्नमेंट में का, का काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रोजेक्ट है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट फंड जो है, और इसमें भारत सरकार लगभग एक लाख करोड़ आप मान सकते हैं राउंड फिगर में एक लाख करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा। किसके लिए? इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए। और इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, हाईवे से लेकर स्कूल, कॉलेज, कुछ भी हो सकता है इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर में। और मेजरली जो है डेवलपमेंट प्रोजेक्ट होते हैं और इसमें सबसे ज़्यादा हिस्सा होता है हाईवेज़ का, जो नेशनल हाईवेज़ होंगे उनको ब्रिज बनाना, ओवर ब्रिज बनाना, अंडर ब्रिज बनाना, इस तरह की चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं। इसके बाद दो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल उनको कवर करेंगे और फिर चलेंगे हम अपना पीआईबी पर। <clears throat> यहाँ पर दो एडिटोरियल है, job export and trade pact link और सेकंड है refining trade union strategy to strike a chord. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल दोनों। पहला आर्टिकल जो है ये पी चिदम्बरम साहब ने लिखा है, तो क्योंकि वो फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं। हालांकि जहाँ कई, कई बार क्या होता है पॉलिटिकल जो पर्सन होते हैं वो वन साइडेड आर्टिकल लिखते हैं, लेकिन कई जगह यहाँ पर ये क्योंकि फैक्चुअली इन्होंने चीज़ें करी है तो आप अंडरस्टैंडिंग करिए और कोशिश करिए इस तरह के चीज़ों पर है ना बहुत ज़्यादा बायस मत रहिए, चाहे वो किसी पॉलिटिकल पार्टी का हो, किसी भी रिलीजन का हो। तो कोशिश ये करनी है कि हमें न्यूट्रल रहना है, चीज़ों को अंडरस्टैंड करिए। आपको लगता है कि वो अच्छा कह रहे हैं तो आप वो पॉइंट लिखिए, लेकिन बैलेंस होना चाहिए। डायरेक्टली एक तरीके से आप गवर्नमेंट को सीधा सीधा ये बोलेंगे कि ये गवर्नमेंट कुछ भी नहीं कर रही है, गवर्नमेंट फेल हो गई है, या गवर्नमेंट की ये पॉलिसी जीरो है, तो इस तरह के टर्म यूज़ करना, इसका मतलब आपके आंसर में भी जीरो आ सकती है, क्योंकि आप नेगेटिव अप्रोच के साथ जा रहे हैं। और UPSC में उन लोगों को प्रायोरिटी दी जाएगी कि अगर गवर्नमेंट में गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के अंदर प्रॉब्लम है तो आप कैसे इंप्रूवमेंट करेंगे, आपसे पूछा गया। इसीलिए ऑफिसर्स का, UPSC ऑफिसर्स का या ias ऑफिसर्स का काम ही यही है। इसमें सबसे पहले बात करेंगे jobs, export and the trade pact link. तीन वर्ड्स इंपॉर्टेंट यूज किए गए हैं, जॉब्स करना, जॉब्स, एक्सपोर्ट और ट्रेड पैक्ट। सबसे पहले बताया गया कि इंडिया को एग्जीक्रेटेड फियर्स नहीं होना चाहिए ट्रेड एग्रीमेंट से, क्योंकि ये जो है जॉब क्रिएट करते हैं और जो कि भारत के सामने सबसे बड़ा बिगेस्ट चैलेंज बन गया है। ये आर्टिकल डायरेक्टली लिंक करेगा रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप से भारत का अलग होना हो और क्या इम्पैक्ट पहले से हमारे ऊपर है और क्या इम्पैक्ट और पड़ सकता है, उनको एनालिसिस किया गया है। सबसे पहले बताया गया कि भारत की जो जीडीपी थी 2020-21 के पहले क्वार्टर के अंदर 23.9% आई according to Reserve Bank of India. Reserve Bank of India इसने अपने डेटा में ये बताया कि 23.9% का कमी देखने को मिली। इसके बाद यहाँ पर बताया गया जुलाई सितंबर का डेटा आया, उसमें 10% की कमी देखने को मिली और कहीं ना कहीं ये डिफाइन करता है कि भारत के अंदर टेक्निकली डिफाइंड रिसेशन है, यानी तकनीकी रूप से ये मंदी है। ठीक है, इकोनॉमिस्ट में ये कह सकते हैं कि भारत के इतिहास में आज़ादी के बाद फ्रॉम द इंडिपेंडेंट हिस्ट्री भारत में पहली बार इस तरह की रिसेशन देखने को मिली है। और TECHNICAL रिसेशन का मतलब होता है कि अगर दो लगातार पीरियड्स तक या दो लगातार क्वार्टर्स तक नेगेटिवली ग्रोथ कर रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं मंदी का एक साइन है। अगर बात करें इंडिया इज़ इन रिसेशन, इसका मतलब एवरेज लोगों के लिए क्या है, हम सामान्य लोगों के लिए रिसेशन या मंदी का मतलब क्या है, कई सारे मतलब हो सकते हैं। अगर आप इकोनॉमिस्ट है तो आपका एक अलग कंसेप्ट हो सकता है, लेकिन जैसे लोकल पर्सन है, हमें कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो उनके लिए कई सारी चीज़ें हो सकती है। फॉर एग्जांपल जैसे आ, किसी परिवार के लिए उनके बच्चे के जॉब खोना रिसेशन हो सकता है, या उनको डिग्रीज होने के बाद या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होने के बाद जॉब ना मिलना, ये कंसर्न हो सकता है। इनके अलावा हमारे आसपास के जो वर्कशॉप्स है, इंडस्ट्रीज बंद है, ये मंदी हो सकती है। या कह सकते हैं जो ट्रक्स चलते हैं वो आइडल के तरह एक तरीके से वो खड़े हैं, वो कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे, ये एक तरीके से रिसेशन है। या रेस्टोरेंट पे जो लोग काम करते हैं या कस्टमर ही नहीं आ रहे, ये भी कहीं ना कहीं रिसेशन के सिंबल्स हैं। इनके अलावा जॉब्स की बात करें तो 2018-19 में थाउजेंड्स ऑफ लोगों ने अपनी जॉब्स खो दी इकोनॉमी के अंदर, और भारत जो है अनएम्प्लॉयमेंट में 45 ईयर में सबसे ज़्यादा हम बढ़े। मार्च 2020 में कोविड नाइन्टीन ने जो है नेशनल लॉकडाउन लगाया गया उसको लेकर, और एस्टिमेटेड किया गया कि लगभग दो करोड़ लोगों ने अपनी जॉब खो दी इस लॉकडाउन के दौरान। इसमें सभी तरह की जॉब है, जिसमें रेगुलर सैलरीड जॉब है, non contractual, casual, daily wages, self employment. When jobs were lost income were lost too, यानी जब जॉब हमारी जाती है तो हमारे पास जो इनकम होती है उसका सोर्स वो भी कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाता है। मिलियंस ऑफ लोगों के पास रहने के लिए छत नहीं थी, खाने के लिए खाना नहीं, कुछ खाना नहीं था और पैसे नहीं थे कुछ खाना खरीदने के लिए। ठीक है, यहाँ पर मैं एक चीज़ फिर से बोल रहा हूँ कि यहाँ पर जो भी डेटा यूज़ किया गया है ये अपने हिसाब से इन्होंने कहाँ से लिया गया है, मेरे पास इसका कोई सोर्स नहीं है। जब भी जॉब्स और जिस तरह का डेटा आप यूज़ करिए, इकोनॉमिक सर्वे से गवर्नमेंट डेटा यूज़ करिए। अगर हम इस तरह के डेटा डायरेक्टली लिख देंगे कि दो करोड़ लोगों ने जॉब खो दी आंसर के अंदर, तो बहुत नेगेटिव आंसर माना जाएगा। ये हम किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करें ना करें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम बात करेंगे UPSC में हमें जाना कैसे, उसके लिए आपके पास ऑथेंटिक गवर्नमेंट डेटा का या किसी इंस्टीट्यूशनल डेटा का यूज़ करना होगा, इंडिविजुअल डेटा का यूज़ नहीं करें यहाँ पर। ठीक है, इनके अलावा यहाँ पर बताया गया, इसके बाद इकोनॉमी में टेस्ट, अल्टीमेट इकोनॉमिक टेस्ट में सफिशिएंट जॉब का होना, इनकम्स का होना, livelihood for all the work forces, ये काफ़ी इंपॉर्टेंटली काम करते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ें क्या होती है, जॉब सबसे बड़ा कंसर्न है भारत के कॉन्टेक्स्ट में। इनके अलावा जब लोग भूखे होते हैं, जब गरीब होते हैं, डेस्परेट होते हैं, तो कोई भी जॉब वो जो है एक्सेप्ट कर लेते हैं। और इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे हार्ड मैनुअल वर्क या जो लोवेस्ट डेली वेजेस वाली जॉब भी वो एक्सेप्ट करते हैं। Mahatma Gandhi national rural development Rural employment guarantee act MNREGA जो थी, उसमें ये देखा गया कि पिछले सात महीने में 11 करोड़ लोगों ने कहा कि वो काम करना चाहते हैं मनरेगा में। क्यों? ये 20 टाइम्स ज़्यादा था एज़ कंपेयर टू जनरल जो होता है। और ये एक तरीके से इंडिकेट करता है कि जॉब्स की रिक्वायरमेंट कितनी है और अनएम्प्लॉयमेंट कितने हाई लेवल पर हमारी इकोनॉमी में पहुंच रहा है। और इसी को लेकर है कि कैसे चीज़ें डिफ़िकल्ट हो रही है। इनके अलावा हमें मान लेते सपोज करते हैं एक डेटा, ये इकोनॉमिक सर्वे 2000 जैसे इन्होंने इंडिकेट किया, मैं यही बोल रहा था कि आप गवर्नमेंट डेटा का यूज़ करिए। इकोनॉमिक सर्वे 2016-17 की स्टेटमेंट है कि मान लेते हैं कि गवर्नमेंट 10 लाख रुपए किसी कम, चार कंपनीज को लोन देती है कैपिटल इन्वेस्टमेंट को लेकर। पहली कंपनी जो है स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिससे एक जॉब क्रिएट होगी। सेकंड कंपनी जो है ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर है वो क्रिएट करेगी तीन जॉब। थर्ड कंपनी है लेदर गुड्स की, वो क्रिएट करेगी 70 जॉब्स। और कोई कंट्री अप्रैल या अप्रेजल जिसको बोलते हैं गारमेंट मेकर है, वो क्रिएट करेगी 240 न्यू जॉब्स और इंक्लूडिंग 84 वुमेन, यानी इसमें से 80 जॉब जो होगी वुमेन्स की होंगी। तो इसका मतलब सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट या सबसे ज़्यादा जॉब क्रिएट कौन कर रही है, लेबर इंटेंसिव मार्केट जो है वो जॉब क्रिएट कर रही है। यहाँ पर बताया गया गुड क्वालिटी जॉब जो है वो कई सारे सेक्टर्स में क्रिएट की जा सकती है, जैसे लेबर इंटेंसिव सेक्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसी से के थ्रू हम जो है जॉब क्रिएट कर सकते हैं। इसके अंदर जैसे अप्रे अप्रैल या लेदर गुड्स है या वैल्यू एडेड एग्रीकल्चर है, ये ऐसे सेक्टर हो सकते हैं जो बड़ी संख्या में जॉब क्रिएट कर सकते हैं डोमेस्टिक मार्केट के अंदर। इनके अलावा इनमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये जॉब डिपेंड नहीं करती कि डोमेस्टिक सेक्टर के अंदर डोमेस्टिक मार्केट में कितनी रिक्वायरमेंट है, बल्कि डिपेंड करती है कि इनका एक्सपोर्ट मार्केट कितना है और एक्सपोर्ट मार्केट में भारत का दूसरी कंट्रीज़ के साथ क्या इंपॉर्टेंस है, उसको आप ऐसे आइडिया लगा सकते हैं कि one half of the leather goods and one third of apparel product ये जो है दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट किए जाते हैं। ठीक है, इनके अलावा उनको नर्चर करना, उनको सस्टेन करना इवन एमिड ग्लोबल कंपटीशन के अंदर merchandise export also create supporting job in warehousing, transport, इसके अलावा container station, shipping, ship handling, ship handling या जो भी आप चैनलिंग या पोर्ट्स, एक्सपोर्ट फाइनेंसिंग, इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। और ये कहीं कहीं ना कहीं इंक्रीज करता है इंसेंटिव्स को एक्सपोर्ट्स के मामले में और भारत के अंदर बड़ी संख्या में न्यू जॉब्स को क्रिएट करता है। रिसेंटली एक स्टडी करवाई गई अरविंद सुब्रमण्यम और प्रोफेसर सौमित्रो चटर्जी द्वारा, ये शो करती है कि एक्सपोर्ट के मामले में सिग्निफिकेंट फैक्टर जो है हमारी इकोनॉमी के अंदर उसका जो बूम ईयर था 2003 से 2012 रहा और इसमें इन्होंने इसके पहले 1995 के बाद जब चीज़ें चेंज होनी शुरू हुई या भारत ने 1991-92 के में जो चेंज किया था इकोनॉमिकली, हमने न्यू डेवलपमेंट पॉलिसीज़ को चेंज किया, तो उन सब को लेकर है। और 2014 तक हमने काफ़ी इम्प्रूवमेंट किया। ये जो स्टेटमेंट, इस तरह के जो वर्ड्स है, ये अपनी गवर्नमेंट को दूसरी गवर्नमेंट से ऊपर करने की कोशिश या पॉलिटिकली जो स्टेटमेंट ऐसा लगता है, लेकिन आप इसको अंडरस्टैंड करिए और जो भी आपको सही लगता है वो लिखिए आपके अकॉर्डिंग, और UPSC को मैच करता है वो आंसर आप लिखिए। इसके अलावा अगर आप देखेंगे कई सारी कंट्रीज़ में 12% की मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ देखने को मिली वियतनाम और चाइना के बाद, और 2014 के बाद तक जो है वो इकोनॉमिक डिविडेंड्स में के थ्रू जॉब जनरेट हो रही थी, इनकम जनरेट हो रही थी और कंजप्शन भी जो है जनरेट हो रहा था। इसके अलावा एक्सपोर्ट एंड एग्रीमेंट के बारे में बात की गई कि मेक इन इंडिया का जो हाइप था लास्ट छः साल में, उसने अगर बात करें मर्केंडाइज एक्सपोर्ट में 2013-14 में 314 बिलियन डॉलर था, 2018-19 में 3.3 13 बिलियन डॉलर है, यानी कोई चेंज इसमें नहीं है। आपने इतना बड़ा प्रोजेक्ट लॉन्च किया मेक इन इंडिया करके, लेकिन क्या उसमें कुछ चेंज हुआ उसकी वजह से? इनके अलावा इन्होंने कहा डिमोनेटाइजेशंस हो या गुड्स एंड सर्विसेज टैक्सेस हो या higher tariff, non tariff barriers या क्वांटिटिव लिमिट्स की जो अप्रोच आपने फॉलो करी, लाइसेंस हो, बॉर्डर कंट्री रिस्ट्रिक्शन हो, इस तरह की चीज़ों की वजह से कई बार जो है वो ये जो ट्रेड है या जो एक्सपोर्ट और एग्रीमेंट या जो होना चाहिए था या मेक इन इंडिया में जो प्रोजेक्ट लॉन्च करने चाहिए थे वो इम्प्लीमेंट ही नहीं हो रहे हैं प्रॉपरली। इनके अलावा कई सारे एग्जांपल्स दिए बायलैटरल और मल्टीलेटरल ग्रुप्स के, जैसे आसियान है, नाफ्टा है, मर्कोसर है, ये जो साउथ अमेरिकन कंट्रीज उनका एक ग्रुप है, साप्टा है। इन कंट्रीज़ ने भी अपनी तरफ से कोशिश करे कि एक बेटर कमिटमेंट के थ्रू जो है काम करें। इनके अलावा कई सारी कंट्रीज़ ने पाया कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो उन्होंने उनके थ्रू उन्हें बेनिफिट हुआ। हालांकि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का ये सच सही है कि कई बार मिसयूज़ करते हैं फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लेकर, लेकिन ये भी सही है कि अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है या हमारी गवर्नमेंट जो एंटी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की पॉलिसी ये डायरेक्टली लिंक कर रही है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप को लेकर, कि अगर ये पॉलिसी अपनाएंगे तो भारत जो है क्लोज और स्ट्रगलिंग इकोनॉमी के अंदर चला जाएगा, ये कुछ कंसर्न है और ये प्रोटेक्शनिज्म की तरफ है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे दुनिया भर की कंट्री जो है कहीं ना कहीं एंगेज और री एंगेज हो रही हैं इस तरह के ग्रुप्स में, और पर्सनल रिलेशन कैसे हैं इससे फ़र्क नहीं पड़ता, रीजनल रिलेशन पर या ग्रुप में आपके जो है वो इम्पोर्टेंट है। इनके अलावा भारत की इकोनॉमी असेंबल कर रही है, उसमें कंसर्न है। एक्सपोर्ट जो है वो मेन इंजन की तरह काम करता है इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर, जॉब क्रिएट करने में। और यहाँ पर बताया गया कि भारत की भारत के पास 60 billion dollar labour intensive sector है और यहाँ पर लाख कई लाख जॉब क्रिएट की जा सकती है। इसके लिए ज़रूरी है कि हमें ग्लोबल एक्सेस होनी चाहिए ग्लोबल मार्केट की। प्रोटेक्शनिज्म जो है वो हमारे हमारे लिए, हमारी कंट्री के लिए अच्छा नहीं है और हमें सीखना चाहिए दुनिया भर में देश कैसे काम कर रहे हैं। इस तरह के रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप हो, ये इकोनॉमिक रिलेटेड जितने भी पार्टनरशिप हो, इनमें कंसर्न्स के साथ साथ डिस्कशन होना चाहिए, एंगेजमेंट होना चाहिए, नेगोशिएशन जो है वो कंटिन्यू होना चाहिए। इसके बाद आर्टिकल है refining trade union strategies to strike a chord करके आर्टिकल है। रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने कई सारे लॉज को जो है वो अमेंड करने की बात कही। उन्हीं सब चीज़ों को लेकर जो सेंट्रल ट्रेड यूनियन है उन्होंने कहा कि वो 26 नवंबर को स्ट्राइक करेंगी या एक तरीके से anti labour economic policy, anti people policies को इन्होंने कहा कि ये कंसर्न है। इनके अलावा बताया गया कि इकोनॉमिक रिफॉर्म जब दो नाइनटीन नाइन्टी वन में हुए थे तब से लेकर ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अंदर, लेबर मार्केट के अंदर एक स्ट्रक्चरल रिफॉर्म करने की बात की जा रही है। रिसेंटली जो हमारी गवर्नमेंट है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस गवर्नमेंट, उन्होंने फोर लेबर लॉज बनाए जिसके अंदर मोस्टली लॉज को जो है इंक्लूड किया, यानी मिक्सअप करने की कोशिश करेगी लॉज को। लेकिन क्या ये विरोध उस चीज़ को है, को लेकर है? नहीं। इसके अंदर कई अच्छी चीज़ें हैं जैसे universal minimum wages, statutory recognition of trade union, formalisation of employment contract, social security to gig platform economy workers. इनके अंदर जो सबसे बड़ा जो कंसर्न है जो इन लेबर यूनियंस को भी है और जो अलग-अलग सेक्टर्स को है कि हायर एंड फायर के मामले में फ्लेक्सिबिलिटी है, यानी हायर उनको हायर किया जा सकता है और फायर उनको हटाया जा सकता है। तो ये मेजर कंसर्न है, यानी फ्लेक्सिबिलिटी इसमें बहुत ज़्यादा है एम्प्लॉयमेंट को लेकर और फिक्स टर्म की जो एम्प्लॉयमेंट है उनको लेकर एक कंसर्न है। तो ये इन सब वजह से जो माई जो वर्कर्स हैं, चाहे वो फॉर्मल हो चाहे इनफॉर्मल हो, वो इसका कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली विरोध कर रहे हैं। इनके अलावा क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट जो है कोविड नाइन्टीन एक क्राइसिस फेस कर रहे हैं, इकोनॉमी में हमने पढ़ा कि रोज़गार एक ऐसा इशू है, जॉब ऐसा इशू है जिनमें बहुत ज़्यादा डिस्कशन करने की रिक्वायरमेंट है। उन सब के बावजूद भी इस तरह के कंसर्न है कि फायर एंड हायर की जैसी चीज़ें या वर्ड जो है जो इसमें चैलेंज क्रिएट कर रहे हैं। तो अब ऑप्शन बचता है कि क्या ऑप्शन हो सकते हैं ट्रेड यूनियंस के पास। तो छः तरह के ऑप्शन इन्होंने बताया कि सोशल डायलॉग हो सकता है, बातचीत हो सकती है, पॉलिटिकल लॉबिंग हो सकती है, पॉलिटिकल कन्फ्रंटेशन खड़ा किया जा सकता है through opposition political party, legal action judiciary के थ्रू या इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू इंटरवेंशन के बारे में बात की गई और डायरेक्ट इंडस्ट्रियल एक्शन भी लिया जा सकता है। तो ये कुछ चीज़ें इन्होंने बताई कि ये इंपॉर्टेंट स्टेप जो है गवर्नमेंट या जो ये जो ट्रेड यूनियंस है वो उठा सकती है। इनके अलावा इंडियन लेबर कॉन्फ्रेंस जो 2015 में हुई थी, सोशल डायलॉग फिर से किया जा सकता है। अलग अलग ग्रुप्स है, अलग अलग चीज़ें हैं इसमें ट्रेड यूनियंस के मामले में। इनके अलावा इन्होंने कहा कि ये जो कोर्ट्स है ये अनडेमोक्रेसी है, डेमोक्रेटिक नहीं है और इसमें हेल्थी डिस्कशन होना चाहिए था। इनके अलावा अगर आप देखेंगे अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज ने जब सेशन हुआ था रिसेंटली पार्लियामेंट में, उसमें आधा टाइम तो बाइकआउट कर दिया गया। इसके अलावा प्रॉपरली एंगेजमेंट नहीं किया गया। कई सारे एक्ट, चाहे फैक्ट्रीज एक्ट हो, कई सारे इसमें इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं। इनके अलावा कई चीज़ें जैसे मनरेगा को लेकर हो, अलग-अलग लोगों को अलग-अलग इश्यूज़ हैं और इन कोर्ट्स को लेकर, इंडस्ट्रियल रिलेशंस को लेकर, लोगों को अंडर, लोगों के उनके हितों को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट क्या स्टेप उठा रही है। लेबर कोर्ट्स में जो अमेंडमेंट किए जा रहे हैं, इनमें जो सबसे बड़ा, मैंने अगेन रिपीट कर रहा हूँ, कंसर्न है कि हायर एंड फायर का जो कंसेप्ट है उसको लेकर जो ये विरोध कर रही है और इसमें जो, जो मिक्सअप किए जाएंगे, यानी अलग-अलग लेबर कोड्स थे उनको चार कोड्स में अगर हम कन्वर्ट करेंगे तो ये टेक्निकली इतना ईजी नहीं होने वाला चीज़ें। तो उन सब चीज़ों को लेकर कैसे, चाहे वो आईएलओ का इंटरवेंशन हो, जुडिशियल एक्शन हो, सोशल डायलॉग हो, कैसे हम कर सकते हैं, क्योंकि भारत जो है वहाँ पर प्लूरलिस्टिक डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, हम विरोध भी कर सकते हैं। लेकिन आप लोगों से एक सवाल है कि क्या भारत के फंडामेंटल राइट्स के अंदर, क्या भारत के फंडामेंटल राइट्स के अंदर स्ट्राइक को इंक्लूड किया गया है या नहीं? आर्टिकल 19 क्या स्ट्राइक को इंक्लूड करता है या नहीं, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। अब बात करेंगे प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशंस के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के through. PM chairs 33 Pragati interaction, Pragati interaction को उन्होंने चेयर किया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रगति का मतलब क्या है, ठीक है, प्रगति बेसिकली एक information and communication technology based multi modal platform है और ये इसका फुल फॉर्म है proactive governance and timely implementation involving central and state government, ठीक है। इनके अलावा इसमें कई सारी चीज़ों पर डिस्कशन किया गया, जैसे कोविड नाइन्टीन का तो है ही, इनके अलावा कई सारे स्टेट्स पर डिस्कशन किया गया, कई सारे प्रोजेक्ट पर डिस्कशन किया गया। इनके अलावा कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड और प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट, इस पर भी डिस्कशन किया गया। इनके अलावा प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना, ये अभी रिसेंटली न्यूज़ में है, स्ट्रीट वेंडर्स को लेकर, ठीक है। इनके अलावा यहाँ पर जो अलग-अलग एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स को लेकर हो, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एक्सपोर्ट हब्स को लेकर हो, इन सब चीज़ों के बारे में है। इसके अलावा आप लोगों से यहाँ पर भी एक क्वेश्चन है, वो आपको नीचे कमेंट करना है कि प्रधानमंत्री आवास योजना जो ग्रामीण है, दो तरह का इसमें स्कीम है, अर्बन और ग्रामीण। ग्रामीण वाली जो है किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करेगी, यानी नोडल मिनिस्ट्री कौन सी है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे, ठीक है। तो प्रगति प्लेटफॉर्म के बारे में यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दी गई। इसके बाद सेकंड इन्फॉर्मेशन है।
ये हमारी union education ministry, ministry of education की तरफ से है और हमारे एजुकेशन मिनिस्टर जो है श्री रमेश पोखरियाल निशंक, उन्होंने एड्रेस किया नेशनल कॉन्फ्रेंस किसके ऊपर हुई थी, एम्पावरिंग थ्रू जीरो यानी शून्य से सशक्तिकरण, एम्पावरिंग थ्रू जीरो। इसके अंदर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटीज़ के साथ डिस्कशन किया गया। उन्होंने भारत की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो इंडिया की, उसको कहा कि ये बेस्ट एजुकेशनल पॉलिसीज में से एक हो सकती है और ये कहीं ना कहीं एजुकेशन रिफॉर्म्स के मामले में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ने कहा कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 फोकस करती है सर्कुलम पर, पेडागोगी गोजी पर और असेसमेंट रिफॉर्म्स के ऊपर। तो इनमें सबसे इम्पोर्टेंट था अरविंदो सोसाइटी में ये डिस्कशन हुआ और इसमें कई सारी चीज़ों पर बात हुई दोनों के बीच में और इसका जो टारगेट रखा गया एम्पावरिंग थ्रू ज़ीरो यानी शून्य से सशक्तिकरण की ओर। इन्होंने एग्जाम्पल दिया कि भारत के अंदर श्री अरविंदो घोष एक इम्पॉर्टेंट पर्सनालिटी हुई, एजुकेशनल हेरिटेज भारत के पास है। दो यूनिवर्सिटीज़ के बारे में डिस्कशन किया गया, नालंदा, तक्षशिला, राइट। इनके अलावा इन्होंने कहा कि भारत के अंदर हमेशा से एक वर्ड यूज़ होता आया है, वसुधैव कुटुम्बकम, यानी world is like a family, यानी विश्व ही हमारे लिए एक परिवार की तरह है। 2020 में जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बनी, ये कॉम्प्रिहेंसिव और फ्यूचरिस्टिक पॉलिसी डॉक्यूमेंट है इन द हिस्ट्री ऑफ हमारी देश के इतिहास के अंदर। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने फाउंडेशन लेड करी है एक तरीके से competence, skills, critical thinking of, of children, इन सब को लेकर। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंदर हम सब मिलकर काम करें, इन्हीं डिटर्मिनेशन के साथ इसको इम्प्लीमेंटेशन करना है। या हमारे प्रधानमंत्री साहब का आत्मनिर्भर भारत हो या एक भारत श्रेष्ठ भारत, इस तरह के प्रोजेक्ट्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। इनके अलावा जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटीज़ के डायरेक्टर हैं, उन्होंने कहा कि एजुकेशन और रिसर्च काफ़ी इंपॉर्टेंट टूल्स हैं वर्ल्ड के लिए और भारत का जो एजुकेशन सिस्टम है वो काफ़ी पुराना है और एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हमारा रहा है। और भारत के अंदर लगभग सेवन हंड्रेड बीसी के अंदर पहली एजुकेशनल यूनिवर्सिटी जो बनाई गई, भारत पहला उन कंट्रीज़ में से एक है जहां पर कोलकाता के अंदर वुमेंस कॉलेज बनाया गया, एशिया के अंदर ये एस्टेब्लिशमेंट किया गया। इनके अलावा भारत के अंदर ट्रिग्नोमेट्री, कैलकस, कैलकुलस, एल्जेब्रा और, और इस तरह की चीज़ें जो ओरिजिनेटेड हुई भारत के अंदर, ठीक है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की जो अप्रोच है उसी में हमारा कमिटमेंट है कि हम लोग सस्टेनेबल एजुकेशन को अचीव करें। उन्हीं सब चीज़ों को लेकर डिस्कशन किया गया कैम्ब्रिज पार्टनरशिप से पार्टनर्स को लेकर। तो इस तरह के जो वर्ड्स वो होंगे, क्योंकि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी काफ़ी हाईलाइटेड है, तो मेंस में आप इनमें से कोई भी वर्ड सेलेक्टेड करके लिख सकते हैं, प्रेजेंट कर सकते हैं।
इसके बाद बात करेंगे, ये है ministry of social justice and empowerment में। यहाँ पर जो श्री थावरचंद गहलोत जी है उन्होंने लॉन्च किया national portal for transgender person and e inaugurate किया गया गरिमा गृह। ये दो चीज़ें इन्होंने कही, a shelter home for transgender person in Gujarat, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर national portal for transgender person and e inaugurate किया गया गरिमा गृह, इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे हम लोग। सबसे पहले नेशनल पोर्टल फॉर ट्रांसजेंडर जो है ये बेसिकली दो मंथ पहले नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था, ट्रांसजेंडर पर्सन प्रोटेक्शन राइट, ठीक है, उसके दो महीने बाद ही इनको दे दिया गया है, ये एक तरीके से ये लॉन्च कर दिया गया है। और अब इसमें डिजिटली वो आई कार्ड को जो है अप्लाई कर सकते हैं इसमें और अपने लिए जो है वो <clears throat> सर्टिफिकेट वो जो है ले सकते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि एक सेल्फ आइडेंटिटी की आइडेंटिटी जो है वो इनको दी जाएगी या इनका सर्टिफिकेट होगा अपना, अपनी आइडेंटिटी होगी इनकी और गवर्नमेंट अप्रूवल होगी। इसके अलावा transgender person protection of right act 2019 में ये प्रोविज़न किया गया था कि उनको आइडेंटिटी कार्ड दिए जाएंगे। इनके अलावा गुजरात के अंदर जो गरिमा गृह है, shelter home for transgender person, इनका भी एक पर्पज़ ये है कि उनको एक शेल्टर होम की तरह प्रोवाइड किया जाए और इसके अंदर जो बेसिकली उनको फैसिलिटीज़ है जैसे फूड की होगी, क्लॉथ हो गए, रिक्रिएशनल फैसिलिटीज, स्किल डेवलपमेंट, इस तरह की चीज़ें इनको प्रोवाइड करवाई जाएगी। और भारत में ये जो एक्ट है ये लेकर आया था हमने, हमने इस एक्ट को पास किया पार्लियामेंट के थ्रू और इफेक्टिवली इसमें जो है हम लोग इसमें इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं इसके जो भी प्रोविजंस हैं। और कहीं ना कहीं भारत के अंदर हर एक कम्युनिटी, हर एक सोसाइटी जो है वो अपनी आइडेंटिटी, सेल्फ आइडेंटिटी के साथ जीवन यापन करे या जीवन जिए, इन सब चीज़ों के पर्सपेक्टिव के साथ ये एक्ट में जो प्रोविजंस हैं उनको इम्प्लीमेंटेशन किया जा रहा है। तो उसी चीज़ को लेकर यहाँ पर डिस्कशन किया गया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस ने इसको कहीं ना कहीं सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट ने इम्प्लीमेंटेशन करने के जो प्रोविजंस है उसमें काम करना शुरू कर दिया है। इसके बाद लास्ट है ये ministry of health and family welfare की तरफ से डॉक्टर हर्षवर्धन साहब ने भारत की जो प्लान है या टीबी को लेकर 2025 तक हमारी जो टारगेट्स हैं उनको हासिल कैसे करना है, इन सब चीज़ों को लेकर बताया गया। ठीक है कि भारत के अंदर ट्यूबरक्लोसिस से ये होती है और 2025 तक हमने सेट किया था कि टारगेट इसको ख़त्म करना देश भर से। तो उन्हीं सब चीज़ों को लेकर है कि हमें एक जन आंदोलन या पीपल्स मूवमेंट इसके लिए चाहिए, एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी होनी चाहिए ताकि मैक्सिमम लोगों तक हम पहुँचें, कॉम्प्लीमेंट करें, प्रिवेंट करें, डायग्नोस्ट करें या क्योरेटिव उनके लिए स्टेप उठाए जा सके। इनके लिए नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की हेल्प ली जा सकती है। इनके अलावा इन्होंने एग्जाम्पल दिया यहाँ पर कि जैसे हमने पोलियो को एडिक्शन किया था वो उसी तरीके हम यहाँ भी करेंगे। उन्होंने कहा कि पोलियो का जो एडिक्शन था वो इतना आसान नहीं था, लेकिन भारत जैसी पॉपुलस कंट्री में, यानी जहाँ बड़ी संख्या में पॉपुलेशन है, उन सब में पोलियो को हमने समाप्त करना, ये ये जो स्ट्रेटजी है ये दुनिया भर में एक तरीके से एग्जांपल या मॉडल की तरह काम करेगी। तो इसमें कई सारे कैंपेन गवर्नमेंट ने लॉन्च किए, जैसे टीबी हारेगा देश जीतेगा कैंपेन हो गया, या सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के अंदर भी जिनमें 2030 तक हमें टीबी इस तरह के टारगेट्स को अचीव करना है, उन सब में 2025 तक भारत सरकार ने कहा कि एडवांसली हम लोग कोशिश करेंगे कि पाँच साल पहले इन टारगेट्स को अचीव करें। तो ये ये चीज़ें हैं और इसके लिए उन्होंने कहा कि जितने भी, चाहे गवर्नमेंट हो, प्राइवेट प्लेयर हो, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हो, इंटरनेशनल एजेंसीज हो या एनजीओज हो, उन सबको मिलकर इसमें काम करना है और एक तरीके से हमें डेवलप करनी synergy among partner and to devise a mechanism where there is no duplication of effort, यानी जहाँ पर एफर्ट्स के मामले में कोई डुप्लीकेशन ना हो। अब हम चलेंगे यहाँ पर प्रीवियस ईयर प्री के क्वेश्चन पर, उसके बाद मेंस क्वेश्चन पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पहले हम देखेंगे एक second, thirty first question number thirty first है, 2014 का सवाल है। The terms marginal standing facility rate यानी M C M S F R, ठीक है, और net demand and time liabilities, ये कभी-कभी न्यूज़ में रहती है, इसका मतलब क्या है, ये किस सेक्टर से रिलेटेड है। तो चार ऑप्शन दिए गए, banking operation, communication networking, military strategies, supply and demand of agriculture rural agricultural product. तो अगर आप इसमें एलिमिनेशन करेंगे तो यहाँ पर मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट और net demand and time liability, इस टर्म्स को देखने के बाद भले ही हमें ना आता हो, लेकिन दो चीज़ें पता है कि मिलिट्री स्ट्रेटजी और कम्युनिकेशन नेटवर्किंग जैसी चीज़ों पर बहुत ही कम लिंक करती है। सबसे ज़्यादा जो लिंक करेगी या, या तो बैंकिंग ऑपरेशन या supply and demand of agriculture product. लेकिन अगर आप इसमें फिर से रीथिंक करेंगे तब आपको कहीं ना कहीं फील होगा कि ये बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड ये टर्म्स हैं और UPSC का फेवरेट टॉपिक है बैंकिंग सेक्टर इकोनॉमी प्री के अंदर और उसके अंदर ये टर्म्स। तो प्लीज़ जब भी आप इकोनॉमी पढ़ें उसको अच्छे से पढ़िए और उसमें जो बैंकिंग वाला चैप्टर है और ख़ासकर जो टर्मिनोलॉजी है उनके बारे में ज़रूर पढ़ें। तो ए आंसर इसका सही हो जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन है thirty two number, what is are the facility facilities the beneficiaries can get from the services of business correspondent, यानी bank साथी से जहां पर ब्रांच नहीं है बैंकिंग की, वहां पर जो क्या-क्या बेनिफिट हम लोग ले सकते हैं। तो ये क्या करता है, जो लाभार्थी है उनको सब्सिडी और सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स को हासिल कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। सेकंड स्टेटमेंट है कि रूरल एरियाज के अंदर वो अपने पैसे को डिपॉजिट कर सकते हैं और निकाल सकते हैं। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट जो हो जाएंगे सही, तो बोथ ए एंड बी दोनों जो है वो सही है। इनके अलावा 33 नंबर क्वेश्चन है, in the context of Indian economy which of the following is are the purpose purposes of statutory reserve requirement to enable the central bank to control the amount of uh, advances the banks can create, to uh, make the people's deposit with bank safe and liquid, to prevent the commercial banks from making excessive profit, to force uh, the bank to have sufficient vault cash to meet their day to day requirement. यहाँ पर, यहाँ पर आप देखेंगे, हिंदी में आप देख लेना इसको, ठीक है, यहाँ से। इसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे एलिमिनेशन आपका अगर आपको करना है तो सीधा थर्ड चीज़ों पर जाइए। पहली बात, इस तरह के स्टेप की बैंकिंग सेक्टर प्रॉफिट कमाए इसको रोकने के लिए इस तरह के स्टेप उठाए जाएंगे तो ये बहुत ही एक्सटेंडेड या एक तरीके से बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट या बहुत ज़्यादा एक तरीके से कहते हैं एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, तो थर्ड वाला ऑटोमेटिकली कट हो जाएगा। तो ऑप्शन सी और डी दोनों कट हो जाएंगे यहाँ से। इनके बाद दो ऑप्शन बचेंगे, one and two. Second statement to make the people's deposit with bank safe and liquid, तो ये स्टेटमेंट जो है ये भी गलत है, तो इसमें केवल एक सही हो जाएगा, to enable the central bank to control the amount of advances the banks can create, right. तो इसका आंसर हो जाएगा ए। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 34 कि अरब स्प्रिंग जो है वो कहाँ से स्टार्ट हुई थी, तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, काफ़ी पॉपुलर है, तो ये ट्यूनीशिया से स्टार्ट हुई थी। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि जब भी कोई कंट्री, कोई प्लेस, कोई सिटी दुनिया भर में न्यूज़ में रहे तो उसको देखते रहिएगा। हम भी कोशिश करते हैं, दो स्टेप आप कोशिश करिए। और सक्सेसफुल, सक्सेसफुल होने के लिए UPSC में ज़रूरी है कि हमें मल्टी सेक्टरल अप्रोच होनी चाहिए। इनके अलावा क्वेश्चन नंबर 35 है, ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी ज्योग्राफिकल क्लैरिटी होगी तो आप कर लेंगे, भले ही आपको ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ना पता हो। आर्कटिक काउंसिल के बारे में पूछा गया, निम्नलिखित में से इनमें कौन कौन सी मेंबर कंट्री है, तो Denmark, Japan, Russia, United Kingdom, United States of America. तो इसमें तीन ऑप्शन दिए गए हैं। पहली बात, ठीक है, अगर आप आर्कटिक काउंसिल का पहले मैप देख लीजिएगा, आर्कटिक ओशियन कहाँ पर है ये आप ज्योग्राफिकली देखिएगा। आर्कटिक ओशियन इस वाले रीजन्स में है, ठीक है। तो इसमें पहले आप आ, ये वाला question, question option number two Japan जो कट कर दीजिए, क्योंकि जापान का यहाँ आसपास कोई लेना देना है नहीं। तो सेकंड स्टेटमेंट कट होने के बाद option A and B automatically cut हो जाएंगे। अब सवाल उठता है कि इसके अंदर रशिया आएगा, सॉरी रशिया आना चाहिए या यूके आना चाहिए, तो इस मैप में फिर से जाएंगे हम लोग, ठीक है। तो रशिया, क्योंकि रशिया की तो बाउंड्री बहुत लंबी चौड़ी यहाँ से आप देखेंगे, ठीक है, तो रशिया की पॉसिबिलिटी तो वैसे बहुत ज़्यादा है। इसके बाद इंग्लैंड जो है वो इंग्लैंड थोड़ा सा पीछे आपको देखने को मिलेगा यूके इस वाले रीजन के, तो ये यहाँ पर नहीं होगा। तो इसमें जो कंट्रीज आ जाएंगी वो हो जाएंगी Canada, America, Russia, Finland, Sweden, Norway, Denmark, Iceland, ये कंट्रीज इसके अंदर इंक्लूड होगी, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Canada, Denmark, Finland, Iceland, Norway, Russia, Sweden और यूएस, ठीक है। तो एलिमिनेट कर सकते हैं, प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डेनमार्क, रशिया और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यानी 1, 3 एंड 5। डी आंसर इसका जो हो जाएगा सही हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद मेंस वाले क्वेश्चन पे जाएंगे। मेंस में हम कोशिश करेंगे कि जैसे अलग अलग सब्जेक्ट के करें ताकि मिक्स प्रिपरेशन चलती रहे। तो ये 2014 का पेपर नंबर 2 का पहला सवाल है जिसमें हम डिस्कस करेंगे। इसमें एक चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप लोग भी सपोर्ट करिए, आप लोग भी कोई एग्जांपल दे सकते हैं इस तरह की चीज़ों को लेकर, ताकि एक बेटर कम्युनिकेशन दोनों के बीच में एस्टेब्लिशमेंट हो। सवाल है, आधारिक संरचना के सिद्धांत से प्रारंभ करते हुए न्यायपालिका ने सुनिश्चित करने के लिए कि भारत के एक उन्नतशील लोकतंत्र के रूप में विकसित करें, एक उचित अग्रलक्षी प्रोएक्टिव भूमिका निभाई है। इस कथन के प्रकाश में लोकतंत्र के आदर्शों को प्राप्ति के लिए हाल ही में, हाल ही के समय में न्यायिक सक्रियतावाद द्वारा निभाई भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। Starting from the inventing the basic structure doctrine, the judiciary has played a highly proactive role in ensuring that India develops into a thriving democracy. In light of the statement, evaluate the role played by judicial activism in uh, achieving the ideals of democracy. ठीक है, तो इसमें कई सारी चीज़ें हैं। तो इसमें सबसे पहले आपको कीवर्ड सेलेक्ट करने होते हैं और सब आपको देखना होता है कि कितने मार्क्स का कितने वर्ड्स के अंदर लिखना होता है। तो यहाँ पर बताया गया पहला वर्ड जो है बेसिक स्ट्रक्चर। आपको ध्यान रखना है कि बेसिक स्ट्रक्चर का जो कंसेप्ट है ये 1973 में जो केशवानंद भारती वाला केस हुआ उसके बारे में वहाँ से स्टार्ट हुआ। जुडिशियल, जुडिशरी का रोल प्ले होने या प्रोएक्टिवली रोल जो होना चाहिए था किसके अंदर, भारत में डेमोक्रेटिक प्रोसेस को और ज़्यादा स्ट्रेंथ करने के लिए, डेवलप करने के लिए। ठीक है, इनके अलावा यहाँ पर बेसिक स्ट्रक्चर, भारत के अंदर डेमोक्रेसी, थर्ड है यहाँ पर जुडिशियल एक्टिविज्म। ठीक है, और इनके अलावा यहाँ पर क्या है, एवोल्यूट करना। एवोल्यूट का मतलब है कि जुडिशरी ने जो रोल प्ले किया है उसको आप एनालिसिस करिए कि क्या कितना रोल है। और जुडिशियल एक्टिविज्म का आपको मतलब पता होना चाहिए। जुडिशियल एक्टिविज्म का मतलब है कि जब गवर्नमेंट जो प्रोसेस होता है वो पोलो गवर्नमेंट जो एक्टिवली काम नहीं कर पाई तो जुडिशरी उसमें इंटरवेंशन करती है, किस चीज़ को रिस्टोर करने के लिए, डेमोक्रेटिक आइडियल्स को लेकर या जो जो आइडियल्स है उनको अचीव करने के लिए, गोल्स को अचीव करने के लिए जुडिशरी जब इंटरवेंशन करती है तो ये जुडिशियल एक्टिविज्म माना जाता है। हालांकि जुडिशियल एक्टिविज्म का क्रिटिसाइज भी किया जाता है कि ये कहीं ना कहीं जो सेपरेशन ऑफ पावर है, यानी जो अलग अलग सब्जेक्ट दिए गए हैं वह कहीं ना कहीं जो पार्लियामेंट है या विधानसभा है या असेंबली है, उनके रूल्स, उनके जो राइट है उनका भी कहीं ना कहीं वॉयलेशन करती है। तो वो एक कंसर्न ज़रूर है, लेकिन उन सब के बावजूद जुडिशरी का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
तो इसमें कई सारे आप एग्जाम्पल कोट कर सकते हैं, जिसमें जैसे विशाखा गाइडलाइंस होगी, इनके अलावा केशवानंद भारती का खुद का आप केस इंक्लूड कर लीजिएगा, इसके अलावा टू जी केसेज है या दूसरी कुछ चीज़ें हैं, तो उन सब चीज़ों को लेकर आप एक आंसर फ्रेम कर सकते हैं। आपको बेसिक बताना है, फ्रॉम आधारिक संरचना बेसिक स्ट्रक्चर से लेकर उसके बाद यहाँ पर डेवलप, उसमें कुछ एग्जांपल्स को देंगे और लास्ट में जो आप इसमें एवोल्यूट करेंगे, एनालिसिस करेंगे और कुछ कंसर्न्स को भी आप इसमें इनपुट कर सकते हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं होना, तो कुछ कंसर्न जैसे ये कंसर्न ये चैलेंजिंग माना जाता, कई पॉलिटिकल पार्टी या पार्लियामेंट और उसके साथ में मतभेद होने की पॉसिबिलिटी या उस तरह की चीज़ें हो सकती है, तो वो आप इसमें कर सकते हैं। तो आज के the Hindu newspaper, PIB और एमसीक्यू और इसके बाद आंसर राइटिंग में ये कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप है। इनके अलावा आप लोग ज़रूर नीचे कमेंट करिए कि आप इसमें और क्या-क्या एग्जांपल्स कोट करना चाहते हैं इसके आंसर, इस आंसर को और ज़्यादा इंप्रूव करने के लिए। तो आप आंसर यहाँ पर एग्जांपल दीजिए। जुडिशियल एक्टिविज्म के कोई रिसेंट एग्जांपल आपके पास हो तो वो भी आप नीचे कमेंट करिए। थैंक यू एंड जय हिंद।